हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Tasawar Ijaz and welcome to the 14 video of 3D animation course by 3DXMentor। Last video में मैंने आपको टेबल बनाना सिखाया था और मैंने आपको लूप कट लगाना सिखाया था। लूप कट को बेवल करना भी सिखाया था और टेबल की लेग्स को एक्सट्रूड करके एक्सट्रूड करना भी सिखाया था। आज की वीडियो में मैं आपको बेसिक चेयर बनाना सिखाऊंगा और चेयर बना के चेयर को डुप्लीकेट करना भी सिखाऊंगा। सबसे पहले तो मैंने ये टेबल वन वाली Blend File पर डबल क्लिक करके इसे ओपन कर लिया और यहाँ से इस टेबल को सिलेक्ट किया। टेबल सेलेक्ट करने के बाद यहाँ आउटलाइनर पैनल में आके F2 दबा के इसको रीनेम करके इसका नाम रख दिया टेबल और इंटर दबा दिया। उसके बाद यहाँ इस एरो पर क्लिक किया, यहाँ से मैट कैप पर क्लिक किया, उसके बाद यहाँ से इस बॉल पर क्लिक किया और यहाँ से ये फोर्थ वाली बॉल सेलेक्ट कर ली और यहाँ से रैंडम पर क्लिक कर दिया। ऐसा करने से अब मुझे 3D models automatically different colours में दिखाई देंगे और अगर यहाँ आउटलाइनर पैनल से आप मॉडल्स का नाम चेंज करोगे तो मॉडल्स का कलर भी रैंडमली चेंज होता रहेगा। नम पैड वन दबा के मैं फ्रंट ऑर्थोग्राफिक व्यू में आ गया, टेबल को सिलेक्ट किया, 3D view port में थोड़ा सा जूम आउट किया और यहाँ से मूव वाले गिज्मो को एक्टिवेट करके टेबल को थोड़ा सा मूव कर दिया। इसके बाद ऐड मेन्यू में जाके मैश में जाके एक और क्यूब ऐड किया और टैब दबा के इस क्यूब के एडिट मोड में चला गया। नम पैड सेवन प्रेस करके टॉप ऑर्थोग्राफिक व्यू में आ गया, ए दबा के सेलेक्ट ऑल किया और एस दबा के इसे कुर्सी की चौड़ाई के मुताबिक स्केल कर लिया। इसके बाद नम पैड वन दबा के फ्रंट ऑर्थोग्राफिक व्यू में आ गया और एस दबा के जेड दबा के इसे पतला कर लिया। इसके बाद मूव वाले गिज्मो से इसे थोड़ा सा ऊपर मूव कर दिया। नम पैड सेवन दबा के टॉप ऑर्थोग्राफिक व्यू में आ गया और 3D view port में जूम इन कर लिया। कंट्रोल आर दबा के एक वर्टिकल लूप कट ऐड किया, दोबारा से कंट्रोल आर दबा के हॉरिजॉन्टली एक लूप कट ऐड किया और 3D view port में साइड पर क्लिक किया ताकि सब कुछ डीसेलेक्ट हो जाए। अगर आपसे लूप कट ऐड नहीं हो रहा तो पिछली वाली वीडियो रिवाइज करो। इसके बाद टू बटन प्रेस करके एज सेलेक्ट मोड में आ गया और यहाँ से इस वर्टिकल वाले लूप कट पर डबल क्लिक करके इसे सेलेक्ट कर लिया। कीबोर्ड से कंट्रोल बी दबा के माउस को मूव किया और इतना बेवल करके लेफ्ट माउस बटन दबा दिया। इसके बाद 3D view port में साइड पर क्लिक किया ताकि सब कुछ डीसेलेक्ट हो जाए और अब इस हॉरिजॉन्टल लूप कट पर डबल क्लिक करके इसे सेलेक्ट कर लिया। कंट्रोल बी दबा के माउस को मूव किया और इतना बेवल करके लेफ्ट माउस बटन दबा दिया। इसके बाद 3D view port में साइड पर क्लिक किया ताकि सब कुछ डीसेलेक्ट हो जाए After this num pad one press करके फ्रंट ऑर्थोग्राफिक व्यू में आ गया। ऑल्ट और लेफ्ट माउस बटन दबा के थ्री डी व्यू पोर्ट में इतना रोटेट किया। थ्री दबा के फेस सेलेक्ट मोड में आया और नीचे वाले इन चार फेसेस को शिफ्ट दबा के सिलेक्ट कर लिया। इसके बाद नम पैड वन प्रेस किया और फ्रंट ऑर्थोग्राफिक व्यू में आ गया। ई दबा के माउस को नीचे की तरफ मूव किया और इस रेड वाली लाइन तक एक्सट्रूड कर लिया। इसके बाद थ्री डी व्यू पोर्ट में साइड पर क्लिक किया ताकि सब कुछ डीसिलेक्ट हो जाए। नम पैड सेवन प्रेस करके टॉप ऑर्थोग्राफिक व्यू में आ गया और शिफ्ट दबा के इन तीनों फेसेस को सिलेक्ट कर लिया। नम पैड वन प्रेस करके फ्रंट ऑर्थोग्राफिक व्यू में आया और थोड़ा सा जूम आउट किया ताकि मुझे टेबल दिखाई दे। इसके बाद ई प्रेस करके माउस को ऊपर की तरफ मूव किया और अपनी मर्ज़ी के मुताबिक एक्सट्रूड कर लिया। इसके बाद टैब दबा के ऑब्जेक्ट मोड में आया और alt plus left mouse button दबा के थ्री डी व्यू पोर्ट में रोटेट किया। चेयर को सिलेक्ट करके मॉडिफायर में जाके ऐड मॉडिफायर पर क्लिक किया और जनरेट में जाके बेवल मॉडिफायर ऐड कर दिया। सेगमेंट्स को थ्री किया और अमाउंट वैल्यू को 0.01 कर दिया। चेयर पर राइट क्लिक करके शेड स्मूथ बाय एंगल पर क्लिक किया और यहाँ शेडिंग के ऑप्शन में जाके हार्डन नॉर्मल्स को टर्न ऑन कर दिया। तो अब आप देख सकते हो कि हमारी चेयर रेडी है। आउटलाइनर पैनल में जाके इसका नाम रखा चेयर वन और कीबोर्ड से नम पैड सेवन प्रेस करके टॉप ऑर्थोग्राफिक व्यू में आ गया। अब टेबल को सिलेक्ट किया और मूव वाले गिज्मो से इसे यहाँ मूव कर दिया। अब चेयर को सिलेक्ट किया, शिफ्ट डी और एक्स दबा के इसे एक्स एक्सिस पर डुप्लीकेट कर लिया। यहाँ ला के लेफ्ट क्लिक किया तो देखो चेयर डुप्लीकेट हो गई। ऑल्ट दबा के थ्री डी व्यू पोर्ट में रोटेट करके देखा तो चेयर दूसरी तरफ मुड़ी हुई है। नम पैड सेवन दबा के टॉप ऑर्थोग्राफिक व्यू में आ गया। चेयर को सिलेक्ट करके आर दबा के आर दबा के नम पैड से 180 दबाया और इंटर प्रेस कर दिया तो चेयर रोटेट हो गई। अब मूव वाले गिज्मो से इसकी पोजीशन सेट की तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारी चेयर की पोजीशन सेट हो गई। दोबारा से नम पैड सेवन प्रेस किया और टॉप ऑर्थोग्राफिक व्यू में आ गया। इस चेयर को सिलेक्ट किया और शिफ्ट दबा के डी दबा के वाई दबा के माउस को आगे मूव किया और लेफ्ट क्लिक करके वाई एक्सिस पर इस चेयर की एक कॉपी और बना ली। आर नाइन्टी दबा के इसे रोटेट किया और अब मूव वाले गिज्मो से इसकी पोजीशन सेट कर ली। ऑल्ट प्लस जेड दबा के एक्सरे मोड में आ गया ताकि चेयर्स को सही पोजीशन पर सेट कर सकूं। Shift plus D plus X दबा के इस चेयर को भी अगेन डुप्लीकेट किया और अब इसी चेयर को शिफ्ट डी वाई दबा के यहाँ डुप्लीकेट करके रख दिया। अब आर दबा के 180 प्रेस करके इसे रोटेट कर लिया।
और मूव वाले गिज्मो से इसकी पोजीशन सेट कर ली। अगेन इसे एक्स एक्सिस पर डुप्लीकेट किया और पोजीशन सेट कर ली। ऑल्ट प्लस जेड दबा के एक्सरे मोड को ऑफ किया और alt plus left mouse button दबा के थ्री डी व्यू पोर्ट में रोटेट करके देखा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारा टेबल और चेयर्स रेडी हैं। अब रह गया है 3D मॉडल को आउटलाइनर पैनल में रीनेम करना। तो यहाँ आउटलाइनर पैनल में वन बाय वन चेयर का नाम रख दिया। Chair one, chair two, chair three, chair four, chair five, chair six और लास्ट में कंट्रोल एस दबा के प्रोजेक्ट को सेव कर दिया। इस टेबल और चेयर वाली Blend File को आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड भी कर सकते हो। मेरी आज की वीडियो में आपने क्यूब से बेसिक चेयर का मॉडल बनाना सीखा और मैंने आपको 3D मॉडल्स को शिफ्ट डी दबा के डुप्लीकेट करना भी सिखाया। नेक्स्ट वीडियो में हम एक मिस्टेक के बारे में बात करेंगे जो अक्सर लोग काम करते वक्त कर जाते हैं और उस मिस्टेक का सोल्यूशन भी मैं आपको बताऊंगा और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि लिंक्ड सिलेक्ट क्या होता है।